नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे बॉब बैंक के बारे में, Bank of Baroda के बारे में, क्या आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए नहीं, हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स गाइस काफ़ी अच्छे गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में, ना एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी के annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement सारी की सारी पॉजिटिव में गाइस। और Bank of Baroda का जो स्टॉक है गाइस वो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है गाइस और कंपनी भी फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस। सो गाइस, अब हम इसके कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में और चार्ट एनालिसिस करेंगे गाइस। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, हमने आपको पहले भी कहा था कि आप Bank of Baroda में ज़रूर बैट कीजिए। अगर आपने निफ्टी बैंक में किसी शेयर पे बैट करना है गाइस तो बॉब बैंक पे ज़रूर बैट कीजिए, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है गाइस। और जिसके आर एस I indicator इसमें एक बहुत अच्छा एक बुलिश ट्रेंड हमें शो करें गाइस। और जिस तरह का इसका एक कैंडल स्टिक पैटर्न बना हुआ है गाइस, बहुत अच्छा अपवर्ड ट्रेंड बना हुआ है गाइस। इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में गाइस 200 के टारगेट ज़रूर अचीव होते हुए दिखेंगे गाइस। अभी भी कह रहा हूँ गाइस, Bank of Baroda वो बैंकिंग स्टॉक है जिस पे आप बेट कर सकते हैं और अच्छे खासे MultiBagger रिटर्न्स कमा सकते हैं गाइस। क्योंकि guys Bob bank financially fundamentally बहुत स्ट्रॉन्ग बैंक है गाइस और कंपनी भी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है। इसके आर एस I indicator अभी भी कह रहा हूँ बुलिश ट्रेंड शो करे गाइस। और जिस तरह से इसमें वॉल्यूम्स में खरीदारी हो रही है, हाई वॉल्यूम्स में खरीदारी हो रही है, भारी मात्रा में इसके शेयर उठाए जा रहे हैं गाइस। ये एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है गाइस इस शेयर के लिए। सो गाइस, अभी भी मैं आपको कह रहा हूँ आप इस शेयर पे बने रहिए, आपको ये शेयर अच्छे खासे रिटर्न देने की क्षमता रखता है गाइस। और जिस लेवल्स में इसमें बाइंग हो रही है गाइस, ये बहुत अच्छी न्यूज़ है गाइस इस शेयर के लिए। ये शेयर आपको आने वाले टाइम में 200 के टारगेट जरूर अचीव करके देगा गाइस। तो गाइस अभी भी कह रहा हूँ इस शेयर में एक अपवर्ड ट्रेंड्स बना हुआ है गाइस और जिस तरह से इसमें बाइंग हो रही है आने वाले टाइम इसमें हमें बहुत अच्छा एक अपर मूव देखने को मिलेगा और बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा गाइस। सो गाइस अभी भी कह रहा हूँ इस शेयर पे ज़रूर बैट कीजिए। अगर आपने इस शेयर पे पोजीशन बनाई है तो होल्ड करके रखिए गाइस। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।